राम तुम्हारा व्रत स्वयं ही एक काव्य है, कोई कवि बन जाए सहज संभाव्य है। तो दोस्तों, ये पंक्तियाँ हैं मैथिलीशरण गुप्त, जिन्हें हम भारत के पहले राष्ट्रकवि के रूप में जानते हैं और आपकी इंतजार की घड़ियाँ समाप्त हो गई हैं। आप प्रसन्न हो जाइए, आनंद से उछल पड़िए, क्योंकि आज से हम शुरू करने वाले हैं आपका चिर प्रतीक्षित काव्य साकेत और उसका नवम सर्ग। तो चलिए, मैंने अभी आपसे साकेत की प्रारंभिक दो पंक्तियाँ पढ़ी, जो स्वयं मैथिलीशरण गुप्त ने साकेत काव्य प्रारंभ करने से पहले जैसे कवि समर्पण करते हैं किसी भी अपनी कृति को किसी के लिए भी, उसी तरह से यहाँ समर्पण की पंक्तियों के रूप में कवि ने यहाँ ये पंक्तियाँ लिखी हैं। एक बार फिर दोहरा देती हूँ। राम तुम्हारा व्रत स्वयं ही एक काव्य है, कोई कवि बन जाए सहज संभाव्य है। इसका अर्थ ये है कि मैथिलीशरण गुप्त क्योंकि राम भक्त थे, राम परिवार के भक्त थे, इसलिए उन्होंने कहा कि हे राम, तुम्हारा जीवन स्वयं में एक काव्य है, क्योंकि जिस तरह से कविता में अनेक प्रकार के भाव समाहित होते हैं और उन भावों के जरिए कविता अपने पाठकों से अपना संबंध स्थापित कर लेती है, उसी तरह से हे राम, तुम्हारा जो जीवन व्रत है, तुम्हारे जीवन की जो कथा है, तुम्हारे जीवन के जो प्रसंग हैं, वे अपने आप में इतने विविध रसों से परिपूर्ण हैं कि स्वयं एक काव्य की रचना कर लेते हैं। यानी कवि ये कहना चाहते हैं कि राम, तुम्हारे जीवन को आधार बनाकर जो मैंने ये प्रबंध कृति साकेत लिखी है, इसमें मेरा कोई योगदान नहीं। क्यों? क्योंकि यदि ये काव्य रचा गया है तो ये स्वयं तुम्हारे जीवन वृत्त का करिश्मा है, जीवन वृत्त का कमाल है, इसमें मेरा कुछ भी नहीं। इन पंक्तियों से मैथिलीशरण गुप्त की राम के प्रति अनन्य भक्ति और समर्पण भाव अभिव्यक्त होता है। तो चलिए दोस्तों, बहुत अधिक समय नहीं गंवाते, शुरू करते हैं आज का सत्र। लेकिन उससे पहले जो मैं हमेशा बोलती हूँ, नमस्कार दोस्तों, साहित्य समाधान के मंच से मैं डॉक्टर रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आज से हम शुरू करने वाले हैं साकेत का नवम सर्ग। तो चलिए बिना समय गवाए पहले कवि मैथिलीशरण गुप्त के जीवन से परिचित होते हैं, उनकी साहित्यिक कृतियों से परिचित होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जीवन परिचय की बात करें तो मैथिलीशरण गुप्त का जन्म 3 अगस्त 1886 को हुआ, आपको भूलना नहीं है।
और जन्म स्थान आपका क्या था? चिरगांव नामक स्थान में आपका जन्म हुआ और ये चिरगांव नामक स्थान उत्तर प्रदेश के झांसी नामक स्थान पर स्थित है। आपके पिता का नाम सेठ रामचरण कनकने था। यानी कहने का अभिप्राय क्या है? कहने का अभिप्राय यह है कि मैथिलीशरण गुप्त का संबंध जिस परिवार से था वो एक व्यवसायी परिवार था। आपकी माता का नाम काशीबाई था। आपकी प्रारंभिक शिक्षा चिरगांव में ही संपन्न हुई, यानी स्थानीय विद्यालय में जहां वो जन्म स्थान था वहीं पर उनकी शिक्षा प्रारंभ हुई और पूरी हुई। कौन सी शिक्षा? प्रारंभिक शिक्षा। लेकिन उसके बाद उन्होंने शेष शिक्षा घर पर ही प्राप्त की और उस शिक्षा में विशेष तौर पर उन्होंने जो ज्ञान अर्जित किया, जो अध्ययन किया, वो हिंदी, बंगला और संस्कृत साहित्य का गहन अध्ययन किया, जिसका स्पष्ट प्रभाव उनके कृतित्व पर यानी उनकी कृतियों पर दिखाई देता है। आपका निधन 12 दिसंबर 1964 को हुआ। आगे चलते हैं। अब मैथिलीशरण गुप्त के विषय में जो साहित्यिक बात, जो साहित्यिक परिचय के रूप में जो जो बिंदु हमें पता होने चाहिए दोस्तों, और जिन पर प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, वो सभी महत्वपूर्ण बिंदु मैंने कोशिश की है कि मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकूं, ताकि परीक्षा में आया हुआ कोई भी प्रश्न ऐसा ना हो कि जिसका सही उत्तर आपके पास ना हो। तो सबसे पहला बिंदु आपको याद रखना है कि आप यानी मैथिलीशरण गुप्त द्विवेदी युग के महत्वपूर्ण कवि हैं। यदि ये पूछा जाए कि मैथिलीशरण गुप्त किस युग के कवि हैं, तो द्विवेदी युग के महत्वपूर्ण कवि हैं। और आप भारत के पहले राष्ट्र कवि हैं। भारत के पहले राष्ट्रकवि कौन है? तो मैथिलीशरण गुप्त भारत के पहले राष्ट्रपति हैं। स्वतंत्रता आंदोलन जब चल रहा था उस समय भारत भारती उनकी एक काव्यकृति है, वो बहुत लोकप्रिय हो गई क्योंकि उसमें भारत के का गौरव गान प्रस्तुत किया गया था। तो उसकी लोकप्रियता से प्रभावित होकर स्वयं महात्मा गांधी ने उन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि से विभूषित किया। आपको ध्यान रखना है कि किस व्यक्ति ने मैथिलीशरण गुप्त को राष्ट्र कवि की उपाधि से विभूषित किया, उस व्यक्ति का नाम है महात्मा गांधी। और किस कृति के आधार पर उन्हें राष्ट्र कवि के रूप में सम्मानित किया गया, वो कृति है भारत भारती। ये आपको भूलना नहीं है। साहित्य जगत में आप दद्दा के नाम से लोकप्रिय हुए। सभी लोग उन्हें क्योंकि बड़े थे, सम्माननीय थे, तो दद्दा के नाम से पुकारा करते थे। बारह वर्ष की अवस्था में आपने काव्य सृजन शुरू कर दिया और ये एक बहुत ही आश्चर्य की बात है दोस्तों कि बारह वर्ष की अवस्था में उन्होंने जो काव्य सृजन शुरू किया वो कनक लता के नाम से ब्रज भाषा में लिखना शुरू किया। ये बिंदु आपको बिल्कुल भी भूलना नहीं है कि आपने सबसे पहले काव्य सृजन कल कनक लता उपनाम से शुरू किया। इसको उपनाम कर लीजिए दोस्तों।
उपनाम से शुरू किया और ब्रज भाषा में लिखा। खड़ी बोली में लिखना आपने बहुत बाद में प्रारंभ किया, लेकिन आपको साथ ही ये भी याद रखना है कि उनकी जिस कृति का नव, नवा सर्ग हम पढ़ने जा रहे हैं वो कृति खड़ी बोली हिंदी में लिखी गई है, ब्रज भाषा में नहीं। कालांतर में आपने ब्रज भाषा में ही शुरुआत कनकलता उपनाम से की, ब्रज भाषा में ही रसिकेंद्र नाम से लिखना शुरू किया, यानी उपनाम एक बार फिर आपने बदला, इसको भी उपनाम कर लेंगे। ब्रज भाषा में ही कविताएं लिखी और यहाँ विशेष तौर पर दोहा, चौपाई, छप्पय आदि छंदों में काव्य सृजन किया गया, यानी शुरुआत काव्य सृजन की हुई कनकलता उपनाम से ब्रज भाषा में। उसके बाद उन्होंने उपनाम को परिवर्तित किया और कुछ समय बाद आपने रसिकेंद्र उपनाम से ब्रज भाषा में ही लिखना शुरू किया और इस दौरान उन्होंने दोहा, चौपाई और छप्पय छंदों में कविताएं लिखी। आगे चलते हैं। आपकी प्रारंभिक जो कविताएं थी वो कलकत्ता से प्रकाशित होने वाले वैश्योपकारक नामक पत्र में प्रकाशित हुई, मुंबई से प्रकाशित होने वाले वेंकटेश्वर पत्र में प्रकाशित हुई और कन्नौज से प्रकाशित होने वाले मोहिनी पत्र में प्रकाशित हुई। यानी आपकी प्रारंभिक कविताएं वैश्योपकारक, वेंकटेश्वर और मोहिनी नामक पत्रों में प्रकाशित हुई। अब बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है ये मैथिलीशरण गुप्त की साहित्यिक, साहित्य सृजन के विषय में कि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपर्क में आने के बाद, बिंदी हटा देंगे, संपर्क में आने के बाद खड़ी बोली में आपने काव्य सृजन शुरू किया। यानी प्रश्न बनता है कि किसकी प्रेरणा से मैथिलीशरण गुप्त ने खड़ी बोली हिंदी में काव्य सृजन प्रारंभ किया, तो उस शख्सियत का नाम है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। और आप जैसे ही महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपर्क में आए, क्योंकि वे सरस्वती पत्रिका के संपादक थे और सरस्वती पत्रिका हिंदी साहित्य की उस समय की एक प्रतिष्ठित पत्रिका मानी जाती थी, तो ऐसी स्थिति में उनकी रचनाएं स्वाभाविक था कि सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित होने लगी। यानी वैश्योपकारक, वेंकटेश्वर और मोहिनी पत्रिकाओं के बाद जिस पत्रिका में उनकी रचनाएं प्रकाशित हुई वह है सरस्वती पत्रिका। 1910 में आपकी पहली रचना प्रकाशित हुई जो एक नाटक थी और उस नाटक का नाम था रंग में भंग। यानी आपकी कृतियों का प्रकाशन 1910 में प्रारंभ हुआ। 1946 में आपको साहित्य वाचस्पति की उपाधि से अलंकृत किया गया। आपकी साहित्यिक प्रतिभा को देखते हुए आपको 1946 में साहित्य वाचस्पति की उपाधि प्राप्त हुई। 1948 में आगरा विश्वविद्यालय और उन्नीस सौ बासठ में हिंदू विश्वविद्यालय से आपको डीलिट की उपाधियां सम्मान पूर्वक प्रदान की गई। हिंदू विश्वविद्यालय में इसी के बाद आपको मानद प्रोफेसर नियुक्त किया गया। मानद प्रोफेसर का अर्थ क्या होता है ये मैं आपको संक्षेप में बता देती हूँ दोस्तों कि एक तो प्रोफेसर वे होते हैं जो अपना आवेदन पत्र भेजते हैं और जिनकी नियुक्ति होती है सिलेक्शन के बाद। लेकिन मैथिलीशरण गुप्त वे व्यक्ति थे जिन्हें सम्मान पूर्वक हिंदू विश्वविद्यालय ने स्वयं सम्मान देकर, मान देकर के प्रोफेसर नियुक्त किया। तो जो सम्मान पूर्वक प्रोफेसर नियुक्त किए जाते हैं उन्हें मानद प्रोफेसर कहा जाता है। मान देकर, मानद का अर्थ है मान देकर जिन्हें प्रोफेसर बनाया जाए। उन्नीस सौ बावन से उन्नीस के मध्य आप राज्यसभा के सदस्य भी मनोनीत किए गए। ये बात भी आपको भूलनी नहीं है कि उन्नीस सौ बावन से उन्नीस के बीच मैथिलीशरण गुप्त राज्यसभा के सदस्य मनोनीत हुए। आगे चलते हैं। उन्नीस सौ बासठ में ही तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा उन्हें अभिनंदन ग्रंथ भेंट किया गया। उन्नीस सौ चौवन में साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में अतुलनीय योगदान के लिए आपको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। देखिए, डीलिट की उपाधियां दो विश्वविद्यालयों से प्राप्त हो गई हैं, साहित्य वाचस्पति की उपाधि प्राप्त हो गई है, मानद प्रोफेसर नियुक्त किए गए हैं हिंदू विश्वविद्यालय में, उसके बाद अभिनंदन ग्रंथ भेंट किया जा रहा है और फिर पद्म भूषण से भी वे सम्मानित किए जा रहे हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है क्योंकि ये मैथिलीशरण गुप्त की साहित्यिक प्रतिभा के वे महत्वपूर्ण पड़ाव हैं जिन्हें हमें जानना ही चाहिए। 1911 में आपने साहित्य सदन नामक प्रेस की चिरगांव में स्थापना की और उन्नीस सौ चौवन पचपन में झांसी में आपने मानस मुद्रण की स्थापना की। ये दो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, ये दो महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं जिन्हें उन्होंने स्थापित किया। प्रयाग में आयोजित सरस्वती पत्रिका के स्वर्ण जयंती समारोह में आपने अध्यक्षता की, यानी आप वहां उस समारोह के अध्यक्ष बनाए गए। आगे चलते हैं। अब आपका दृष्टिकोण कैसा रहा है उसके विषय में जानना है कि जो भी का, काव्य सृजन आपने किया वह उसका दृष्टिकोण, उसके मूल में दृष्टिकोण था मानववादी, नैतिक और सांस्कृतिक। यानी आपके काव्य सृजन का मूल उद्देश्य मानव मूल्यों की स्थापना करना, नैतिक मूल्यों की स्थापना करना और भारत के सांस्कृतिक पुनरुत्थान का पथ प्रशस्त करना था। मैंने शुरुआत में ही आपसे कहा कि मैथिलीशरण गुप्त पुनरुत्थान के कवि के रूप में जाने जाते हैं। तो क्या है आखिर ये पुनरुत्थान? पुनरुत्थान शब्द का मतलब है फिर से उठना। फिर से उठने से यहाँ क्या तात्पर्य है? मैथिलीशरण गुप्त को पुनरुत्थान का कवि आखिर क्यों कहा गया है? क्योंकि दोस्तों, जिस समय मैथिलीशरण गुप्त का जन्म हुआ और उन्होंने साहित्य सृजन शुरू किया, उस समय हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था और अंग्रेजों की गुलामी के दौरान हम अपने सांस्कृतिक वैभव को, अपने देश की सांस्कृतिक परंपराओं को, उसके सांस्कृतिक गौरव को भूल चुके थे और यही कारण था कि हमारा आत्मविश्वास लुप्त हो रहा था, हम निराश और हताश महसूस करने लगे थे। ऐसी स्थिति में न केवल अपने काव्य के माध्यम से मैथिलीशरण गुप्त ने भारतीय संस्कृति के जो जीवन मूल्य थे उनकी फिर से स्थापना करने का प्रयत्न किया, बल्कि मानव मूल्यों और नैतिक मूल्यों की भी फिर से स्थापना की, ताकि वे हर भारतवासी के खोए हुए आत्मविश्वास को लौटा सकें और निराशा के स्थान पर आशा का संचार कर सकें। यही कारण है कि इस फिर से दोबारा से सांस्कृतिक वैभव, सांस्कृतिक गौरव और सांस्कृतिक जीवन मूल्यों की स्थापना करने के कारण मैथिलीशरण गुप्त को पुनरुत्थान का कवि कहा जाता है। हिंदी की आपकी जितनी भी रचनाएं थी, ब्रजभाषा की रचनाओं के विषय में हम जान चुके हैं, वे प्रमुखतः इंदु, प्रताप और प्रभा पत्रिकाओं में भी प्रकाशित हुई। सरस्वती पत्रिका में तो प्रकाशित ही हुई थी, क्योंकि आपको ये ध्यान रखना है कि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रेरणा से आपने ब्रज भाषा में लिखना छोड़ करके खड़ी बोली में काव्य सृजन प्रारंभ किया, तो सरस्वती में तो आपकी खड़ी बोली की रचनाएं प्रकाशित हुई ही, इसके अतिरिक्त इंदु, प्रताप और प्रभा आदि पत्रिकाओं में भी आपकी रचनाएं प्रकाशित हुई। प्रताप नामक पत्र में अब देखिए दो कनकलता और रसिकेंद्र, दो उपनामों की चर्चा हम पहले ही कर चुके हैं गुप्त जी की। तीसरा उनका उपनाम है विदग्ध हृदय। प्रताप नामक एक पत्र में आपने विदग्ध हृदय नाम से अनेक रचनाएं प्रकाशित की। 1935 में साकेत के लिए जिस कृति का नवा सर्ग हम पढ़ने जा रहे हैं उसके लिए आपको हिंदुस्तान अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया और 1937 में इसी कृति के लिए हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग द्वारा आपको मंगला प्रसाद पारितोषिक से सम्मानित किया गया, जो उस समय का एक सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान माना जाता था। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं मैथिलीशरण गुप्त की कृतियों की। तो आपने नाटक लिखे, काव्य कृतियां लिखी और कुछ अनुदित कृतियां भी लिखी, यानी आपके पूरे के पूरे साहित्य को हम मोटे तौर पर तीन वर्गों में विभाजित कर सकते हैं। पहला नाट्य कृतियां, दूसरा काव्य कृतियां और तीसरा अनुदित कृतियां। ये आपको भूलना नहीं है। आपकी लगभग 40 मौलिक कृतियां हैं और 6 आपने अनुदित कृतियां लिखी, यानी विभिन्न भाषाओं से हिंदी में अनुवाद आपने प्रस्तुत किए। अब नाट्य कृतियों की बात करें तो आपके रंग में भंग, जो कि आपकी पहली प्रकाशित कृति है, रंग में भंग, और ये सारी नाट्य कृतियां हैं राजा प्रजा, वन वैभव, विकट भट्ट, वैतालिक विरहिणी, शक्ति, सैरंध्री, स्वदेश संगीत, हिडिंबा, हिंदू और चंद्रहास। आगे चलते हैं। अब आपकी जो अनुदित कृतियां हैं, उन अनुदित कृतियों में आपने विशेष तौर पर संस्कृत के नाटकों के अनुवाद प्रस्तुत किए, यानी वो नाटकों के अनुवाद भी केवल भास एक नाटककार हुए हैं दोस्तों संस्कृत में, जिन्होंने संस्कृत में अनेक उत्कृष्ट नाटक लिखे। उन भास के नाटकों के जो संस्कृत में मूलतः लिखे गए हैं उनके हिंदी अनुवाद मैथिलीशरण गुप्त ने प्रस्तुत किए।
उनका हिंदी में अनुदित एक नाटक है अनघ, जो किस कौन से नाटक का, संस्कृत के स्वप्न वासव दत्ता जो भास का नाटक है उसका हिंदी अनुवाद अनघ के रूप में किया गया। प्रतिमा जो भास का नाटक है संस्कृत में लिखा हुआ, उसका चरणदास के नाम से हिंदी अनुवाद प्रस्तुत किया गया। अभिषेक जो भास का नाटक है संस्कृत में लिखा हुआ, उसका तिलोत्तमा नाम से हिंदी अनुवाद प्रस्तुत किया गया। और अविमारक जो भास का एक और संस्कृत नाटक है उसे निष्क्रिय प्रतिरोध के नाम से खड़ी बोली हिंदी में आपने अनुदित किया। इसके अलावा आपने कुछ नाट्य कृतियां बंगला से भी अनुदित की, जिनका नाम है मेघनाथ वध, विरहणी वज्रांगना और प्लासी का युद्ध। आगे चलते हैं। अब आपकी जो काव्य कृतियां हैं वो काव्य कृतियां दो रूपों में सामने आती हैं, प्रबंध कृतियां और खंड काव्य। प्रबंध कृतियां वे कृतियां होती हैं जिनमें कि एक विस्तृत कथा वस्तु को आधार बनाकर काव्य सृजन किया जाता है। एक पूरी की पूरी कहानी, एक कथा प्रारंभ से अंत तक चलती है, जो कि जिस जो नायक और नायिका हैं उनके विशाल जीवन वृत्त को समेटती है, उसे प्रबंध कृति कहते हैं। और इसी प्रकार की एक कृति है साकेत, जो 1931 में प्रकाशित हुई, और यशोधरा उनकी दूसरी काव्य कृति है जो गौतम बुद्ध की पत्नी यशोधरा के जीवन वृत्त को आधार बनाकर लिखी गई, ये 1932 में प्रकाशित हुई। खंडकाव्य क्या होते हैं? खंडकाव्य होते हैं जो नायक और नायिका जिनको आधार बनाकर काव्य सृजन किया जा रहा है, उनके किस जीवन के किसी एक विशेष पक्ष को आधार बनाकर, समग्र जीवन को आधार बनाकर जो रचनाएं लिखी जाती हैं वे प्रबंध कृतियां होती हैं। लेकिन विशेष तौर पर नायक और नायिका के जीवन के किसी एक, एक विशेष प्रसंग को आधार बनाकर जो रचनाएं लिखी जाती हैं वे खंड काव्य कहलाती हैं। तो इस तरह की आपकी जो कृतियां हैं वो हैं जयद्रथ वध जो 1910 में प्रकाशित हुई, भारत भारती जिसकी चर्चा स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान काफी रही 1912 में प्रकाशित हुई, पंचवटी 1925 में प्रकाशित हुई, द्वापर 1936 में प्रकाशित हुई। और सबसे ज्यादा रचनाएं खंड काव्यों के रूप में ही मैथिलीशरण गुप्त ने लिखी। और आपके कुछ अन्य खंड काव्य हैं सिद्धराज, नहुष, अंजलि और अर्घ्य, अजित, अर्जन और विसर्जन, काबा और करबला, किसान, कुणाल गीत, गुरु तेग बहादुर, गुरुकुल, जय भारत, युद्ध, छनकार, पृथ्वीपुत्र, वक संहार, शकुंतला, विश्ववेदना, विष्णुप्रिया, प्रदक्षिणा, दिवोदास, भूमिभाग, लीला और उर्मिला। अब अनुदित काव्य कृतियों की बात करें तो आपने उमर खय्याम की जो रुबाइयां हैं उनका फारसी से हिंदी में अनुवाद किया। मैथिलीशरण गुप्त ग्रंथावली भी आपके समग्र काव्य सृजन को आधार बनाकर, साहित्यिक सृजन को मैं कहूंगी कि आपके संपूर्ण साहित्य को संकलित कर, करते हुए मैथिलीशरण गुप्त ग्रंथावली प्रकाशित की गई। इस ग्रंथावली में बारह खंड हैं और इसका संपादन किया है डॉक्टर कृष्ण दत्त पालीवाल ने और यह ग्रंथावली प्रकाशित हुई वाणी प्रकाशन दिल्ली से। आगे चलते हैं।
अब बात आती है उस साकेत नामक महाकाव्य की, प्रबंध काव्य की, जिसके नवे सर्ग पर हम बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि हम साकेत को पढ़ना शुरू करें, उसकी व्याख्याओं को समझना शुरू करें, हमारे लिए जानना जरूरी है कि साकेत आखिर है क्या, उसकी कथा की पृष्ठभूमि क्या है और ये किस प्रकार की रचना है और इसके विषय में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं जो हम लोगों को जाननी चाहिए। तो चलिए पहले चर्चा करते हैं साकेत से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों पर। साकेत महाकाव्य जैसा कि हम पढ़ चुके हैं 1931 में प्रकाशित, लेकिन प्रकाशन वर्ष है 1931, लेकिन साकेत के सृजन में कवि को 16 वर्ष का समय लगा। यानी कवि ने स्वयं स्वीकार किया है कि 1912-13 में उन्होंने साकेत लिखना शुरू किया और उन्नीस सौ उनतीस तक उनका ये कार्य पूरा हुआ। लेकिन कवि ने स्वयं साकेत की भूमिका में ये स्वीकार किया है कि आज भी नवे सर्ग में जो उर्मिला की मनःस्थिति का चित्रण उन्होंने किया है, वे उससे संतुष्ट नहीं है। उनकी दृष्टि में ये नवा सर्ग आज भी अधूरा है। लेकिन ये कवि की का अपना दृष्टिकोण है, क्योंकि उसके हृदय में जो भावनाओं का विशाल सागर लहरा रहा है उर्मिला की मनःस्थिति को लेकर, उसको पूर्ण रूप से वो अभिव्यक्त नहीं कर पाए हैं, ऐसा वे मानते हैं। तो 1912 और 13 से लेकर उन्नीस सौ उनतीस के बीच साकेत रचा गया, लिखा गया और 1931 में आपका ये प्रबंध काव्य, ये कृति प्रकाशित हुई। आप ये एक सर्गबद्ध काव्य है, यानी ये सर्गों में विभाजित है और इसमें कुल 12 सर्ग हैं। ये आपको भूलना नहीं है कि साकेत में कुल कितने सर्ग हैं, तो 12 सर्ग हैं। ये एक प्रबंधात्मक कृति है। मैं आपको बता चुकी हूं कि प्रबंधात्मक कृति वो होती है जिसमें विशाल जीवन वृत्त को प्रस्तुत करने का प्रयत्न किया जाता है। काव्य की भाषा खड़ी बोली है, ये आपको जानना चाहिए। साकेत का कथानक राम कथा पर आधारित है, किंतु राम कथा का वर्णन करना कवि का उद्देश्य नहीं है। जैसे तुलसीदास जी ने रामचरितमानस लिखा तो उनका उद्देश्य था राम के चरित्र को प्रस्तुत करना और इस तरीके से प्रस्तुत करना ताकि न केवल भारत के सांस्कृतिक वैभव की स्थापना की जा सके, बल्कि राम के चरित्र के उज्जवल मर्यादा पुरुषोत्तम रूप को भी पाठकों के समक्ष प्रस्तुत किया जा सके। वहां तुलसीदास जी का ये उद्देश्य था। वाल्मीकि का उद्देश्य भी यही था जब उन्होंने संस्कृत में रामायण महाकाव्य लिखा। लेकिन साकेत के सृजन के मूल में मैथिलीशरण गुप्त का उद्देश्य राम के चरित्र का, राम की कथा का चित्रण करना बिल्कुल भी नहीं था। यद्यपि साकेत की मूल कथा राम कथा पर ही आधारित है, फिर भी कवि का उद्देश्य राम कथा का चित्रण करना बिल्कुल नहीं है। साकेत का मुख्य उद्देश्य राम कथा में उपेक्षित स्त्री पात्रों, विशेषकर उर्मिला के व्यक्तित्व के अनछुए पक्ष को अभिव्यक्त करना है। इस बात को आप भूलेंगे नहीं।
साकेत का उद्देश्य क्या है? साकेत का उद्देश्य है राम कथा में जितने भी उपेक्षित स्त्री पात्र हैं, जिनके चरित्र को अभिव्यक्त नहीं किया गया, जिनके चरित्र के प्रति कवियों ने ध्यान ही नहीं दिया उनके चरित्र की अभिव्यक्ति की ओर, उन सभी के व्यक्तित्व को, उनकी मनस्थिति को, उनके चरित्र को अभिव्यक्त करने का उद्देश्य लेकर साकेत काव्य का सृजन किया गया है। और विशेषकर ये साकेत काव्य उर्मिला जो लक्ष्मण की पत्नी थी, उनकी मनस्थिति, उनके व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों को उजागर करने के उद्देश्य से लिखा गया है। तो साकेत का उद्देश्य क्या हुआ? साकेत का उद्देश्य हुआ लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला के अनछुए व्यक्तित्व को अभिव्यक्त करना। आगे चलते हैं। श्री राम के प्रति अपनी अनन्य भक्ति को अभिव्यक्त करना भी कवि का एक उद्देश्य है। मूल उद्देश्य है उर्मिला की मनस्थिति को व्यक्त करना, उसके चरित्र को व्यक्त करना, लेकिन उसके साथ साथ क्योंकि कवि राम भक्त हैं तो वे राम के प्रति अपनी अनन्य भक्ति को भी अभिव्यक्त कर, करना अपना एक उद्देश्य रखते हैं। और ये पंक्तियाँ जो मैंने आपसे शुरुआत में ही कही, राम तुम्हारा व्रत स्वयं ही एक काव्य है, कोई कवि बन जाए सहज संभाव्य है। यानी हे राम, ये साहित्य, ये ये काव्यकृति मेरे द्वारा सृजित नहीं है, मुझमें इतनी क्षमता, इतना सामर्थ्य कहाँ कि मैं आपके विशाल व्यक्तित्व को, विशाल जीवन को का अपनी कविता में पिरोकर पाठकों के समक्ष प्रस्तुत कर दूँ। आपके तो काव्य में स्वयं में ही वह प्रतिभा है, वह वह गुण है, वह सामर्थ्य है कि स्व, कविता स्वयं रची चली जाती है और कोई भी आपकी कवि, आपके जीवन वृत्त के प्रभाव से कवि बन सकता है। साकेत के प्रेरणा, आपका साकेत का सृजन करने की प्रेरणा कवि को कहाँ से मिली, ये बात बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, इस पर निश्चित रूप से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आप दो निबंध लिखे गए थे मैथिलीशरण गुप्त के साकेत महाकाव्य को रचने से पहले। तो पहला निबंध था रविंद्रनाथ टैगोर का, जो उन्होंने बंगला भाषा में लिखा था, और हम पढ़ चुके हैं कि मैथिलीशरण गुप्त ने बंगला साहित्य का गहन अध्ययन किया था, तो बंगला पढ़ना उनके लिए बहुत सहज और आसान सी बात थी। तो ऐसी स्थिति में उन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर का काव्येरोपेक्षिता नामक जो निबंध था, जो बंगला भाषा में लिखा गया था, उसका अध्ययन किया, जिसमें उन्होंने काव्य में उपेक्षित स्त्री पात्रों पर चर्चा की थी और उनके प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की थी। तो उससे प्रभावित होकर मैथिलीशरण गुप्त के मन में भी ये भाव जागा कि उन्हें इन उपेक्षित स्त्री पात्रों पर काव्य सृजन करना चाहिए। और दूसरा निबंध महावीर प्रसाद द्विवेदी, जो उनके प्रेरणा स्रोत थे, जिनकी प्रेरणा से उन्होंने खड़ी बोली हिंदी में काव्य सृजन शुरू किया, उनका एक निबंध था कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता। और इस इन दोनों निबंधों की प्रेरणा से मैथिलीशरण गुप्त ने साकेत महाकाव्य का सृजन किया। आगे चलते हैं।
रविन्द्रनाथ टैगोर की ये पंक्तियाँ दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि आप इसके द्वारा समझ सकेंगे कि उन्होंने अपने निबंध काव्येर उपेक्षिता में किस तरह से उर्मिला के उपेक्षित व्यक्तित्व के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की। तो वे लिखते हैं, संस्कृत साहित्य में काव्य यज्ञशाला की प्रांत भूमि में जो कितनी ही नारियाँ अनादृत अनादृत जिनको सम्मान, जितना सम्मान जिन्हें मिलना चाहिए था उन्हें नहीं मिला, होकर खड़ी हैं, उनमें प्रधान स्थान उर्मिला का है। हाय अव्यक्त वेदना देवी उर्मिला, एक बार तुम्हारा उदय प्रातःकालीन तारा की भांति महाकाव्य के सुमेरु शिखर पर हुआ था, उसके बाद अरुण लोक में तुम्हारे दर्शन नहीं हुए। कहाँ तुम्हारा उदयाचल है और कहाँ अस्ताचल, यह प्रश्न करना भी सब भूल गए। यानी तुम्हारा काव्य सृजन में पूरी तरह से कवियों के द्वारा तुम्हारे व्यक्तित्व को उपेक्षित किया गया, और कहाँ से तुम्हारा जीवन प्रारंभ होता है और तुम्हारा जीवन किन किन पड़ावों से होकर आगे बढ़ता है और किस तरह की मनस्थिति तुमने अपने जीवन में झेली, उसके विषय में चिंतन करना, प्रश्न करना ही कवि भूल गए हैं। तो ये संवेदना व्यक्त की रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपने निबंध में उर्मिला के प्रति। आगे चलते हैं। अब साकेत के विषय में कुछ महत्वपूर्ण कथन विद्वानों के द्वारा कहे गए हैं जिन पर प्रश्न पूछा जा सकता है। उन महत्वपूर्ण कथनों को आप बिल्कुल अच्छी तरह से ध्यान में रखेंगे तो सबसे महत्वपूर्ण कथन सबसे पहले आता है डॉक्टर नगेंद्र का, जिन्होंने लिखा है साकेत जीवन काव्य है। अब आपको ध्यान रखना है कि अगर प्रश्न पूछा जाए कि निम्नलिखित में से किस विद्वान ने साकेत को जीवन काव्य कहा है, तो आप डॉक्टर नगेंद्र का विकल्प ही चुनेंगे। साकेत जीवन काव्य है, उसमें एक व्यक्ति का जीवन अनेक अवस्थाओं और व्यक्तियों के बीच अंकित है। दूसरा कथन भी डॉक्टर नगेंद्र का है, साकेत में गुप्त जी के कवि जीवन का पूर्ण वैभव मिलता है, अतः उसका कलेवर अलंकृत है, उसमें शकुंतला का वन्य सौंदर्य नहीं, उर्वशी का नागरिक विलास है। यहाँ उनकी प्रतिभा ने कविता को नई नई श्रृंगार सामग्री से चित्र विचित्र सजाया है। अगला कथन है डॉक्टर शिवदान सिंह चौहान का, साकेत रचकर गुप्त जी ने महाकाव्यों की परंपरा में युगांतर स्थापित कर दिया। ये युगांतर स्थापित कर दिया, ये कथन किसका है? शिवदान सिंह चौहान का। आगे चलते हैं। डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा लिखते हैं, नवम सर्ग को एक नन्हा सूर सागर मानना चाहिए, समझना चाहिए, एक नया गोपिका विरह सामने आता है। यानी नवम सर्ग को एक नन्हा सूर सागर मानने वाले विद्वान का क्या नाम है? तो आपका उत्तर होना चाहिए डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। डॉक्टर वासुदेव नंदन प्रसाद साकेत के विषय में लिखते हैं, वास्तव में उर्मिला वेदना और मंगल कामना की जीती जागती तस्वीर है। उसे जीवन से बाहर प्राचीन विरहिणियों की कोटि में रखकर देखना उचित नहीं। उसका तप, ताप और त्याग, उसको तप कर लेंगे, उसका तप और त्याग अनुकरणीय है। उसके चरित्र निर्माण में नैतिकता, धर्म, समाज, आदर्श और राष्ट्रीय चेतना का समावेश है। जब हम नवा सर्ग पढ़ेंगे तो ये विशेषताएँ किसी न किसी रूप में हमें उर्मिला के व्यक्तित्व में दिखाई देंगी।
आचार्य नंदुलारे वाजपेयी क्या लिखते हैं? आचार्य नंदुलारे वाजपेयी लिखते हैं कि साकेत महाकाव्य ही नहीं, यह आधुनिक हिंदी का युग प्रवर्तक महाकाव्य है। आधुनिक हिंदी का युग प्रवर्तक महाकाव्य किस विद्वान ने माना है साकेत को? इस तरह का प्रश्न भी पूछा जा सकता है। तो ये कुछ एक कथन है साकेत के विषय में महत्वपूर्ण विद्वानों के, जो आपको भूलने नहीं है, अपनी स्मृति में हमेशा ताजा रखने हैं। आगे चलते हैं। अब साकेत, इससे पहले कि हम नवे सर्ग पर आए, क्योंकि साकेत में कुल सर्गों की संख्या है बारह, तो उसमें से नवा सर्ग हमको पढ़ना है। तो नवे सर्ग को समझने के लिए अच्छी तरह से हमारे लिए दोस्तों ये अनिवार्य है, ये जरूरी हो जाता है कि हम उसकी पूरी की पूरी कथा वस्तु से संक्षेप में परिचित हों। तो चलिए, साकेत का कथानक सबसे पहले तो राम कथा पर आधारित है, ये हम पढ़ चुके हैं। और कथा उर्मिला और लक्ष्मण के संयोग सुख से प्रारंभ होती है, यानी उर्मिला और लक्ष्मण का जब विवाह होता है तब वे किस प्रकार से सुखी जीवन, आनंद उल्लास से भरपूर जीवन जी रहे हैं, वहां से कथा की शुरुआत साकेत की कथा की होती है और वनवास के बाद आकर के समाप्त होती है। मैथिलीशरण गुप्त को आधुनिक काल का तुलसी भी कुछ विद्वानों ने स्वीकार किया है। अब क्रमबद्ध हम संक्षेप में देखेंगे कि इस साकेत महाकाव्य की संक्षिप्त कथा आखिर क्या है। तो पहले सर्ग में, जैसा कि हमारी परंपरा है, जब भी कवि कोई साहित्य सृजन करना शुरू करते हैं, कोई काव्य कृति प्रारंभ करते हैं, तो ईश्वर की स्तुति करना उन में एक महत्वपूर्ण धर्म है, क्योंकि हमारी भारतीय संस्कृति में कोई भी काम ईश्वर के स्मरण के बिना किया ही नहीं जाता। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि माँ सरस्वती विद्या और ज्ञान की देवी मानी गई है, तो इस काव्य की शुरुआत सबसे पहले देवी शारदा की स्तुति से हुई है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि काव्य के प्रारंभ में किसकी स्तुति की गई है, तो देवी शारदा की स्तुति की गई है। साकेत, फिर उसके बाद साकेत नगरी, साकेत नगरी कौन सी है? साकेत नगरी है दोस्तों अयोध्या। अयोध्या का ही नाम साकेत है। तो क्योंकि साकेत की पूरी की पूरी जो पृष्ठभूमि है कहानी की, कथानक की, वो अयोध्या नगरी में ही है, अयोध्या नगरी तक में ही केंद्रित रहती है। यही कारण है कि इस काव्यकृति का नाम साकेत रखा गया है। और प्रारंभ में देवी शारदा की स्तुति करने के बाद कवि ने साकेत नगरी के ऐश्वर्यशाली जीवन की का चित्रण किया है और बताया है कि किस प्रकार साकेत में यानी अयोध्या में राजा और प्रजा के बीच सौहार्दपूर्ण संबंध है, सद्भावना है। राजा दशरथ वहां के शासक हैं, राजा हैं और उनके चार पुत्र हैं, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। इनका वर्णन संक्षेप में किया गया है। उसके बाद राजा दशरथ की एकमात्र अभिलाषा पर आकर के काव्य कृति का कृतिकार की दृष्टि केंद्रित हो जाती है और वो अभिलाषा है कि वे जल्दी से जल्दी राम का राज्याभिषेक कर दें। और रात्रि के अंतिम चरण में आकर प्रभात आगमन से पहले, यानी वे ये निर्णय लेते हैं राजा दशरथ कि अब वे शीघ्र ही राम का राज्याभिषेक करेंगे। ये सूचना प्रभात के सूर्योदय होने के साथ ही लक्ष्मण दाम्पत्य हास परिहास के बीच अपनी पत्नी के पास लौटते हैं और जैसा कि पति पत्नी में हास परिहास का यानी हँसी मज़ाक का माहौल होता है, उस हँसी मज़ाक के बीच उर्मिला को राम के राज्याभिषेक की सूचना देते हैं और यहीं पर यानी राम के राज्याभिषेक की सूचना के साथ ही पहला सर्ग समाप्त हो जाता है, दूसरा सर्ग आता है और राम के राज्याभिषेक की सूचना की बात चारों तरफ़ पूरे राज्य में फैल जाती है और इस सूचना से सारी की सारी अयोध्या नगरी में आनंद की लहर हो जाती है, व्याप्त हो जाती है। लेकिन मंथरा जो केकई की दासी है, आप सभी जानते हैं, वो उदास और चिंतित हो जाती है और परिणाम ये होता है, जैसा कि रामचरितमानस में भी हम पढ़ चुके हैं, हम जानते हैं अच्छी तरह से कि मंथरा केकई के मन में संशय पैदा कर देती है और वो इस बात के लिए उसे अप्रत्यक्ष रूप से उकसाती है कि ये स्वीकृति उन्हें नहीं देनी चाहिए, क्योंकि भरत जब राज्य में नहीं है, ननिहाल गए हुए हैं, तो उनकी अनुपस्थिति में राम के राज्याभिषेक का आखिर औचित्य क्या है। तो ये बात केकई के मस्तिष्क में भी अच्छी तरह से बैठ जाती है और परिणाम ये होता है कि केकई क्रोधित हो जाती है और दशरथ से वरदान स्वरूप राम के लिए चौदह वर्ष का वनवास और भरत के लिए राज्याभिषेक मांग लेती है और यहीं पर दूसरा सर्ग समाप्त हो जाता है। अब बात आती है तीसरे सर्ग की। राम को चौदह वर्ष का वनवास हो जाता है, भरत के राज्याभिषेक की सूचना राम और लक्ष्मण तक पहुँचती है। राम इसको बहुत सहज, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम है तो बहुत सहज रूप से स्वीकार करते हैं, लेकिन लक्ष्मण क्योंकि क्रोधी स्वभाव के हैं और गलत बात को सहन करना उनके स्वभाव के विपरीत है, तो यही कारण है कि ये सूचना पाकर के लक्ष्मण क्रोध की अग्नि में जलने लगते हैं। अब जब राम तैयारी करने लगते हैं वन जाने की, तो लक्ष्मण भी उनसे कहते हैं कि वे भी उनके साथ वन में चलेंगे और उन्हें राम मना नहीं कर पाते, इनकार नहीं कर पाते। फलतः लक्ष्मण को वे स्वीकृति दे देते हैं अपने साथ चलने की। उधर दशरथ को जब पता चलता है कि राम सचमुच में वनवास जाने वाले हैं, तो वे बहुत परेशान हो जाते हैं और बार-बार मूर्छित होते हैं। अस्वस्थ होने के कारण, चिंता के कारण बार-बार मूर्छित होने लगते हैं, यानी बेहोश होने लगते हैं। राम उन्हें बहुत तसल्ली देते हैं, लेकिन फिर भी दशरथ का हृदय बिल्कुल भी संभलता नहीं है और यहीं पर आकर के दशरथ की इस अस्वस्थता के बिंदु पर आकर ही तीसरे सर्ग की कथा समाप्त हो जाती है। चौथा सर्ग प्रारंभ होता है। राम का माता को संपूर्ण घटना और निर्णय से अवगत कराना, यानी राम कौशल्या के पास जाते हैं और उन्हें ये सारे के सारे घटनाक्रम की चर्चा करते हैं उनके सामने। कौशल्या बहुत चिंतित हो उठती हैं जब सीता जी कहती हैं कि मैं भी अपने पति के साथ जाऊँगी, तो वे बहुत वन गमन से, सीता के वन गमन से बहुत पीड़ित हो जाती हैं। राम भी सीता को वन न जाने के लिए बहुत तरह से समझाते हैं, लेकिन सीता जी मानती ही नहीं है और वे कहती हैं, ये पंक्तियाँ हैं साकेत की दोस्तों, मेरी यही महामति है, मति ही पत्नी की गति है कि मेरी बुद्धि यही सोचती है और जो बुद्धि सोचती है वही उसी पर पत्नी को चलना चाहिए। एक श्रेष्ठ पत्नी का यही दायित्व है। क्या है? तथा अथवा कुछ भी ना हो वहां, तुम तो हो जो नहीं यहाँ। राम उन्हें बार बार समझाते हैं कि वन में इस तरह के संकट होंगे, वहां सुविधा और ऐश्वर्य के साधन नहीं होंगे। तो वो कहती है तथा अथवा, यानी कोई भी सुख सुविधा का साधन वहां चाहे हो या ना हो, लेकिन तुम तो वहां मेरे साथ होगे जो कि इस राजमहल में नहीं होगे। सारी सुख सुविधाएं, सारे ऐश्वर्य इस राजमहल में होंगे, लेकिन अगर तुम यानी कि मेरा पति ही मेरे साथ नहीं है तो मेरा यहाँ ये सारी सुख सुविधाएं मेरे लिए मिट्टी के बराबर हैं। तो ऐसी स्थिति में वो ये अपना विचार व्यक्त कर देती हैं कि वे हर स्थिति में राम के साथ वन जाएंगी। आगे चलते हैं। अत्यंत मार्मिक प्रसंग है ये। और यहाँ पर उर्मिला की स्थिति देखिए, सबकी स्थितियां आ गई, लेकिन उर्मिला की स्थिति बहुत करुण और उपेक्षित है। कोई भी उर्मिला की मना स्थिति के बारे में सोचता तक नहीं। लक्ष्मण भाई और भाभी की सेवा के लिए उर्मिला को छोड़कर जा रहे हैं और यहाँ कवि ने उर्मिला को जिस रूप में चित्रित किया है वो हाड़ मांस युक्त स्त्री नहीं है, यानी एक साधारण स्त्री के रूप में उर्मिला का यहाँ चित्रण नहीं किया गया है, अपितु त्याग और समर्पण की देवी के रूप में उर्मिला को यहाँ कवि ने चित्रित किया है। कर्तव्य की महत्ता उसे महान बना देती है। वह अपनी भावनाओं को अपने अंदर ही दफन कर मन को समझाती है। अब बार बार उसके मन में भी ये भाव आ रहा है कि उसके पति उससे दूर जा रहे हैं और उसके लिए इस राजमहल में इतनी सुख सुविधाओं के बीच अपने पति के बिना रहना बहुत ही मुश्किल होगा। लेकिन वो ये मानती है कि उसके पति का कर्तव्य अपने बड़े भाई के प्रति है और उन्हें अपने बड़े भाई के प्रति अपने कर्तव्य को अच्छी तरह से निभाना चाहिए। तो वो अपनी सारी भावनाओं को नियंत्रण में रखते हुए अपने मन को समझाती है और कहती है, हे मन, तू प्रिय पथ का विघ्न न बन के मन तू विचलित मत हो पति के जाने से। क्यों? क्योंकि अगर तू विचलित होगा तो तेरे प्रियतम के कर्तव्य पथ के मार्ग में बाधाएं उत्पन्न होंगी और ये तुझे शोभा नहीं देता कि तू प्रिय के कर्तव्य पथ के मार्ग की बाधा बने। तो अपने मन को इस तरीके से समझाती है और यहीं पर चौथा सर्ग समाप्त हो जाता है। पांचवा सर्ग शुरू होता है। राम, सीता और लक्ष्मण वन के चले जाते हैं। नगरवासियों की पीड़ा का भी यहाँ पर चित्रण किया गया है, जो रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने भी किया है। माता केकई के सब तरफ कुटिल कर्म की निंदा हो रही है। सभी केकई को बड़ा बला भला बुरा कह रहे हैं। अयोध्या की सीमा को पार कर क्रमशः राम, लक्ष्मण और सीता जी तमसा नदी के पास पहुंचते हैं। उसके बाद गोमती नदी के तट पर पहुंचते हैं और फिर गंगा नदी के तट पर पहुंचते हैं। और वहां गंगा नदी के गंगा नदी को निषाद राज वहां मिलते हैं और वे उन्हें गंगा पार कराते हैं। और उसके बाद वे प्रयाग को पार करते हुए चित्रकूट पहुंच जाते हैं। आगे चलते हैं।
छठे सर्ग में विरहिणी उर्मिला की स्थिति बहुत दयनीय हो गई है और वह भी बार बार मूर्छित होने लगती है, बहुत करुण स्थिति हो गई है। राजा दशरथ और रानियाँ शोक संतप्त हैं, यानी अब दो पुत्र वन को चले गए हैं, पुत्र वधु वन को चली गई है। उस शोक से राजा दशरथ और रानियाँ अपने आप को उबार ही नहीं पा रहे हैं। सुमंत, लेकिन उनमें फिर भी उम्मीद है, क्योंकि सुमंत जब उन्हें छोड़ने गए हैं रथ पर लेकर के, तब दशरथ ने उन्हें कहा है कि थोड़ी देर बाहर घुमाकर वन में उन्हें वापस लौटा लाना। लेकिन जब वो देखते हैं कि सुमंत अकेले ही लौटते हैं राम, लक्ष्मण और सीता को वन में छोड़कर, तो राजा दशरथ की व्याकुलता और बढ़ जाती है और परिणाम स्वरूप उनकी मृत्यु हो जाती है और छठा सर्ग दोस्तों यहीं समाप्त हो जाता है। अब सातवें सर्ग पर शुरू की शुरुआत होती है। भरत और शत्रुघ्न ननिहाल से वापस लौट कर आते हैं और जब वो रास्ते में हैं तब भरत को किसी अमंगल की आशंका से बेचैनी होने लगती है। उन्हें लगता है कि उनके जीवन में कुछ न कुछ बुरा घटित होने वाला है। महल में आकर जब उन्हें सारी सूचनाएँ प्राप्त होती हैं तो उन पर जैसे वज्रपात हो जाता है, यानी वो बहुत परेशान हो जाते हैं और वो स्वयं को अपराधी मानने लगते हैं और शोक के कारण वे भी अचेत हो जाते हैं, यानी बेहोश हो जाते हैं। गुरु वशिष्ठ उन्हें धैर्य बंधाते हैं और अगले दिन, क्योंकि मृत्यु हो चुकी है राजा दशरथ की, तो अगले दिन भरत और शत्रुघ्न के आने के बाद राजा दशरथ का अंतिम संस्कार संपन्न होता है। आगे चलते हैं। आठवां सर्ग आता है, चित्रकूट का दृश्य है आठवें सर्ग में, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि चित्रकूट तक पहुँच चुके हैं श्री राम प्रयाग को पार करके, तो उस चित्रकूट का दृश्य है। राम का एक, राम एक वृक्ष की छाया में पड़ी हुई एक शिला पर, एक चट्टान पर बैठे हैं। भरत शत्रुघ्न इसी समय आते हैं। दोनों दौड़कर राम और सीता के चरणों में लेट जाते हैं, लेकिन उनके साथ जो माताएँ आई हैं उन्हें श्वेत वस्त्रों में देखते ही राम करुणा से चीत्कार कर उठते हैं, यानी वे ये समझ जाते हैं कि उनके पिता अब इस दुनिया में नहीं रहे। मुनि वशिष्ठ उन सभी को धैर्य बंधाते हैं। राम का दिवंगत पिता को श्रद्धांजलि अर्पण करना, यानी वे पिता को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। केकई क्योंकि अब अपनी गलती पर पश्चाताप कर रही है, देखिए ये मैथिलीशरण गुप्त की मौलिक उद्भावना है कि उन्होंने यहाँ केकई के पश्चाताप को अभिव्यक्त किया है, जो कि रामचरितमानस या वाल्मीकि रामायण में नहीं है। तो केकई का राम से अयोध्या लौटने का अनुरोध किया जाता है। शोक और आत्मग्लानि से परिपूर्ण केकई का यहाँ पर चित्रण किया गया है। भरत, लेकिन जब राम नहीं मानते तो भरत राम की चरण पादुकाएँ लेकर अयोध्या लौट आते हैं। इस बीच आपको ये प्रसंग ध्यान में रखना है, क्योंकि जब हम नवे सर्ग को पढ़ेंगे तब इन सब का अप्रत्यक्ष रूप से संकेत आएगा कथा में, तो आपको ये बात को इस बात को भूलना नहीं है। भरत राम की चरण पादुकाएँ लेकर अयोध्या लौटते हैं। इस बीच सीता द्वारा लक्ष्मण एवं उर्मिला का कुटी में थोड़ी देर के लिए मिलन करवाया जाता है, लेकिन दोनों इतने अधिक, दोनों के हृदय पीड़ित हैं कि वे अपनी विचारधाराएँ, अपनी मनस्थिति एक दूसरे के सामने अभिव्यक्त कर ही नहीं पाते। इसके बाद नवा सर्ग प्रारंभ होता है।
जो कि हमारे पाठ्यक्रम में है। नवे सर्ग में उर्मिला की विरह व्यथा की अभिव्यक्ति की गई है। ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि हमारे पाठ्यक्रम में जो नवा सर्ग है उसकी कथावस्तु का मूल केंद्र है उर्मिला की विरह व्यथा का चित्रण करना। नवम सर्ग की पूरी की पूरी कथा उर्मिला के अश्रुओं से गीली है, यानी नवे पूरे के पूरे नवे सर्ग में उर्मिला की विरह वेदना को बहुत ही करुण और मार्मिक रूप में प्रस्तुत किया गया है कवि के द्वारा। उर्मिला क्या करती है? मन मंदिर में अपने आराध्य स्वामी यानी अपने पति लक्ष्मण की मूर्ति स्थापित करती है, अपने हृदय में उनका ध्यान करती है और स्वयं आरती बनकर, जैसे हम ईश्वर की आराधना करते हैं, दीपक में बत्ती जलाते हैं और उनकी आरती उतारते हैं, उसी तरह से उर्मिला अपने हृदय में अपने पति लक्ष्मण की प्रतिमा को स्थापित करती है और स्वयं जो विरह वेदना में जलती है, एक बत्ती की तरह निरंतर जलती है, तो कवि कल्पना करते हैं मानो वो स्वयं आरती की ज्वाला बन चुकी है। दसवें सर्ग में उर्मिला बीते हुए समय की स्मृतियों में डूबी हुई रहती है और हर प्रसंग को याद कर कर अपने आप को संभालने की कोशिश करती है। ग्यारहवें सर्ग में शत्रुघ्न साकेत नगरी की व्यवस्थाओं की का वर्णन करते हैं, क्योंकि भरत राम के वनवास जाने के बाद उनकी चरण पादुकाएं लेकर लौटे हैं और अयोध्या नगरी के बाहर वे भी एक कुटी बना करके पूरे राज कार्य का संचालन करते हैं। तो शत्रुघ्न उन्हें समय समय पर साकेत नगरी यानी अयोध्या की आंतरिक स्थितियों से परिचित कराते हैं। तो यहाँ पर ग्यारहवें सर्ग में वही एक प्रसंग यहाँ चित्रित किया गया है। शत्रुघ्न आते हैं और भरत को साकेत की यानी अयोध्या नगरी की सारी व्यवस्थाओं का परिचय देते हैं। इसी बीच हनुमान द्वारा लक्ष्मण के शक्ति लगने और मूर्छित होने की कथा कहना। क्या होता है कि जिस समय वे वहां बैठे हैं भरत, वो सामने से किसी एक व्यक्ति को, एक किस, किसी एक जो मनुष्य नहीं है उसे आकाश मार्ग से जाते हुए देखते हैं और आशंकित हो उठते हैं कि संभवतः अयोध्या पर कोई ना कोई विपत्ति आने वाली है। तो वे तत्काल बिना सोचे समझे हनुमान पर बाण चला देते हैं। हनुमान बाण से आहत होकर जमीन पर गिर पड़ते हैं। उनका उपचार किया जाए, क्योंकि उनके मुख से गिरते समय राम का नाम निकलता है, इसलिए उनका उपचार किया जाता है। और जब वे होश में आते हैं हनुमान जी, तो वे संक्षेप में पूरा का पूरा प्रसंग युद्ध का उन्हें बताते हैं। और उसके बाद वे ये कहकर कि उनके पास समय बहुत कम है, क्योंकि उन्हें संजीवनी बूटी लक्ष्मण के लिए लेकर के वापस युद्ध क्षेत्र लौटना है, वे चले जाते हैं। पूरी की पूरी कथा ग्यारहवां सर्ग यहीं तक चलता है। उसके बाद बारहवां सर्ग आता है। भरत को जैसे ही पता चलता है कि युद्ध शुरू हो, हो गया है और लक्ष्मण मूर्छित हो गए हैं, तो वे तत्काल आक्रोश में आकर के सेना तैयार करने लगते हैं। और इसी समय उर्मिला आ जाती है और यहाँ पर उर्मिला के व्यक्तित्व के एक सबल पक्ष का चित्रण किया गया है। जब भरत कहते हैं कि हम लंका नगरी को ध्वस्त कर देंगे, सेना सैनिकों को प्रेरित कर रहे हैं युद्ध करने के लिए और कह रहे हैं कि वहां की सारे धन संपत्ति और ऐश्वर्य को लेकर हम वापस अयोध्या आएंगे, तब उर्मिला इस बात का विरोध करती है, कहती है वो राक्षसों की नगरी है, उन्होंने एक सती स्त्री का अपहरण करने का पाप कर्म किया है, ऐसी स्थिति में वहां के किसी भी धन को हाथ लगाना, उसको स्पर्श करना भी हमारे लिए पाप है। हमारी स्वयं की जो साकेत नगरी है, उसकी भूमि ही हमें धन संपन्नता प्रदान करेगी। हमारे हमारे यहाँ किसी भी प्रकार के ऐश्वर्य की कमी नहीं है, इसलिए हम लंका नगरी के किसी भी धन को हाथ नहीं लगाएँगे। और सारे सैनिकों को वीरतापूर्वक उद्बोधन देती है और सबको इस बात के लिए तैयार करती है कि वे कोई भी संपत्ति वहाँ से लेकर के न आए। तो इस प्रकार उर्मिला का वीरोचित रूप यहाँ बारहवें सर्ग में कवि के द्वारा अभिव्यक्त किया गया है। इसी समय गुरु वशिष्ठ आते हैं और वे भरत को रोकते हैं सेना तैयार करने से और उन्हें दिव्य दृष्टि के द्वारा जिस तरह से वेद व्यास ने महाभारत में पूरे युद्ध का हाल दिखाया था धृतराष्ट्र को, उसी तरह से यहाँ गुरु वशिष्ठ युद्ध का दृश्य उन्हें दिखाते हैं। भारत इसी बीच युद्ध समाप्त हो जाता है, लौटकर राम, सीता और लक्ष्मण सभी लौट आते हैं और भरत मिलाप होता है। उर्मिला और लक्ष्मण का पुनः मिलन हो जाता है और यहीं पर साकेत प्रबंध का कृति समाप्त हो जाती है। इस प्रकार ये जो साकेत है, इसकी मूल कथा वस्तु राम के चिर परिचित आख्यान की नवीन प्रस्तुति है। यानी जो आख्यान प्रारंभ से राम की कथा का जो स्वरूप रहा है, उसमें कवि ने समय और परिस्थितियों के अनुसार, क्योंकि उनका उद्देश्य राम की कथा का चित्रण करना नहीं, बल्कि उर्मिला के उपेक्षित और अनभिव्यक्त व्यक्तित्व के अनछुए पहलू, पहलुओं को अभिव्यक्त करना है, उसकी मनःस्थिति को अभिव्यक्त करना है, इसलिए उन्होंने इस कार्य को, इस उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए और प्रभावशाली ढंग से काव्यात्मक प्रस्तुति करने के लिए इसे मौलिक उद्भावनाओं के साथ अभिव्यक्त किया है। तो दोस्तों, ये हुई हमारी साकेत की कथा वस्तु। अब चलते हैं और शुरू करते हैं साकेत का नवम सर्ग। अब देखिए, यहाँ बात की जा रही है, पंक्तियाँ शुरू हो रही हैं नवम सर्ग की। दो वंशों में प्रकट करके पावनी लोक लीला, सौ पुत्रों से अधिक जिनकी पुत्रियाँ पूतशीला, त्यागी भी हैं शरण जिनके जो अनासक्त गेही, राजा योगी जय जनक वे पुण्य देही विदेही। देखिए, आपको ध्यान रखना है, क्योंकि उर्मिला के व्यक्तित्व का उद्घाटन करना कवि का उद्देश्य है और नवा सर्ग उर्मिला की विरह वेदना की मार्मिक प्रस्तुति है। इसलिए इस नवे सर्ग की शुरुआत कहाँ से हो रही है? राजा जनक के चित्रण से। इसमें राजा जनक का चित्रण किया गया है और राजा जनक के चित्रण के माध्यम से उनकी पुत्रियों के गरिमामय व्यक्तित्व की ओर संकेत किया गया है कवि के द्वारा। तो कवि लिखते हैं, दो वंशों में प्रकट करके पावनी लोक लीला, सौ पुत्रों से अधिक जिनकी पुत्रियाँ पूतशीला, कि जिन, जिस राजा की पुत्रियाँ पूतशीला यानी पवित्र आचरण वाली, जिनकी पुत्रियाँ पवित्र आचरण वाली हैं। कितनी पवित्र आचरण वाली हैं? सौ पुत्र जितने पवित्र आचरण वाले होंगे, उनकी पुत्रियाँ उनसे भी अधिक, उनकी चार पुत्रियाँ हैं और चारों पुत्रियाँ सौ पुत्रों के पवित्र आचरण से भी अधिक आचरण वाली है। कहने का अभिप्राय क्या है? कहने का अभिप्राय है कि राजा जनक की चारों पुत्रियाँ अत्यंत पवित्र और शुद्ध आत्मा है, उनका आचरण, उन वे बहुत सदाचारी है और अत्यंत पवित्र आचरण करने वाली हैं, कर्तव्य पथ से पीछे हटने वाली नहीं है। त्यागी भी हैं शरण जिनके। देखिए, ये तो बात हो गई पुत्रियों के संबंध में, अब ये बात है राजा जनक के व्यक्तित्व के संबंध में। कवि लिखते हैं, त्यागी भी हैं शरण जिनके, और राजा जनक कैसे हैं? यानी इन पवित्र आचरण वाली पुत्रियों के पिता आखिर कैसे हैं? तो वे ऐसे हैं जो एक गृहस्थ हैं, जो अनासक्त गेही, गेही का मतलब है गृहस्थ, गृहस्थ जीवन जीने वाले हैं। लेकिन कैसा गृहस्थ जीवन जीने वाले हैं? अनासक्त, यानी सांसारिक विषय वासनाओं में लिप्त न होते हुए एक गृहस्थ का जीवन व्यतीत करने वाले हैं, माया मोह और किसी से अनावश्यक आसक्ति रखने वाले नहीं हैं। तो अनासक्त रहकर भी अपने गृहस्थ जीवन को आनंद पूर्वक जीते हैं, ऐसे हैं राजा जनक। तो आसक्त अनासक्त होकर भी गृहस्थ जीवन जीना, तो यहाँ पर दोस्तों हो गया है विरोधाभास अलंकार। जब दो विरोधी स्थितियों का चित्रण काव्य में होता है तो वहाँ विरोधाभास अलंकार होता है, क्योंकि गृहस्थ भी हैं और अनासक्त भी हैं, यानी त्याग भावना भी है। और हमारे उपनिषदों में इस, ये हमारी संस्कृति का मूल मंत्र है ये, और हमारे उपनिषदों में कहा गया है तेन त्यक्तेन भुंजी था, यानी संसार की सभी वस्तुओं को त्याग की भावना से भोगना है। उनके प्रति जितनी हमें आवश्यकता है हमें उतनी ही चीजें लेनी है, उतनी ही सुविधाएँ लेनी है। इस भाव से जीने का संदेश हमारे धर्म ग्रंथों में दिया गया है। और क्योंकि राम के भक्त हैं मैथिलीशरण गुप्त, भारतीय संस्कृति के उपासक हैं मैथिलीशरण गुप्त, यही कारण है कि उन्होंने राजा जनक के व्यक्तित्व के इस पक्ष को यहाँ उजागर किया है कि वे अनासक्त रहकर अपने गृहस्थ जीवन के दायित्वों को निभाते हैं। त्यागी भी है शरण जिनके, और त्यागी यानी संन्यासी भी जिनके यहाँ अपना आश्रय प्राप्त करते हैं। त्याग करने वाले यानी संन्यासी व्यक्ति, तपस्वी व्यक्ति भी जिनके यहाँ, जिनके राज दरबार में, जिनके राज्य में आश्रय प्राप्त करते हैं, ऐसे राजा जनक हैं जो अनासक्त रहकर भी गृहस्थ जीवन आनंद पूर्वक जीते हैं। राजा योगी जय जनक, और इसलिए क्योंकि अनासक्त रहकर गृहस्थ जीवन जीते हैं इसलिए वे राजा भी हैं और योगी भी हैं। तो जो राजा भी हैं और योगी भी हैं, ऐसे जनक की जय जयकार है। क्यों? क्योंकि वे पुण्य देही हैं।
पुण्य शरीर वाले हैं, यानी पुण्यात्मा हैं, आचरण से पुण्य कर्म करने वाले हैं। और विदेही, विदेही के दो अर्थ हैं यहाँ दोस्तों। विदेही एक तो विदेह के राजा हैं और दूसरे देह में रहकर भी अनासक्त हैं। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार हो गया? यहाँ हो गया दोस्तों श्लेष अलंकार, क्योंकि एक शब्द है विदेही और उसके दो अर्थ यहाँ सामने आ रहे हैं। आगे चलते हैं। विफल जीवन व्यर्थ बहा बहा, सरस दो पद भी न हुए हाहा, कठिन है कविते तव भूमि ही, पर यहाँ श्रम भी सुख सा रहा। कवि कह रहे हैं, अपने आप से कह रहे हैं। देखिए राजा जनक की बात कर ली, उनकी पुत्रियों की बात कर ली, अब कवि अपने हृदय के उद्गार यहाँ व्यक्त कर रहे हैं, अपने हृदय की भावनाएं अभिव्यक्त कर रहे हैं और कह रहे हैं, कविता को संबोधित करके कह रहे हैं कि हे कविता, तेरी जो भूमि है, यानी तेरा जो सृजन का कार्य है वो बहुत कष्ट साध्य है, बहुत ही कठिन कार्य है। क्यों है कठिन कार्य? क्योंकि जिसकी पीड़ा को अभिव्यक्त करना है पहले कवि को, उसकी पीड़ा को अपने हृदय में अनुभव करना पड़ता है। ये एक बहुत ही कठिन कार्य है, लेकिन ये कठिनाई सहकर भी, ये परिश्रम करके भी कवि अंततः जब कविता सृजित हो जाती है तो एक अद्भुत सुख, एक अद्भुत आनंद का अनुभव करता है। लेकिन अगर जो कवि ऐसा नहीं कर पाता तो उसका जीवन क्या है? विफल जीवन व्यर्थ बहा बहा। ऐसे कवि जो सचमुच में एक अच्छी कविता का सृजन नहीं कर पाते, दो पद भी अच्छे नहीं लिख पाते, उनका जीवन व्यर्थ जिस प्रकार हम पानी बहाते हैं उसी तरह से बिना किसी उद्देश्य के बेकार ही व्यतीत हो जाता है। कब व्यतीत हो जाता है? सरस दो पद भी न हुए। हाँ, अगर वो व्यक्ति कवि होते हुए भी, कवि प्रतिभा रखते हुए भी दो अच्छे भावपूर्ण पदों का सृजन भी नहीं कर पाता तो इसका मतलब है कि उसका जीवन सार्थक है ही नहीं, उसका जीवन निरर्थक है। इसलिए आगे क्या कहते हैं? कठिन है कविते हे कविता, तव भूमि, यानी तव मतलब तेरी, तेरे सृजन की भूमि, तेरे सृजन की भूमि का मतलब है सृजन की प्रक्रिया। तेरे सृजन की जो प्रक्रिया है वो बहुत कठिन है, क्योंकि जब तक कवि उस पीड़ा को, उस बिंदु को जिसे वो अभिव्यक्त करने वाला है कविता के माध्यम से, उसे अपने हृदय की गहराई में अनुभव नहीं करेगा, उस पीड़ा को अपने भीतर नहीं भोगेगा, तब तक एक प्रभावशाली, एक सशक्त काव्यकृति की रचना हो ही नहीं सकती। पर यहाँ श्रम भी सुख सा रहा, लेकिन जब वो ऐसा कर लेता है, इस कठिन कार्य को, उस कार्य को साध लेता है, तो उसके बाद उसे बहुत सुख और आनंद की अनुभूति होती है। आगे चलते हैं।
अब देखिए, कवि कहते हैं करुणे क्यों रोती है। बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं दोस्तों, अच्छी तरह से समझ लेंगे, प्रश्न पूछा जा सकता है। करुणे क्यों रोती है, उत्तर में और अधिक तू रोई, मेरी विभूति है जो उसको भवभूति कहे क्यों कोई। देखिए यहाँ पर सबसे पहली बात तो ये है कि करुणा जो भाव है उसका मानवीकरण किया गया है, यानी मानवीकरण अलंकार है। कवि क्योंकि अब साकेत में उर्मिला की विरह वेदना को अभिव्यक्त करने वाले हैं, तो अभी उन्होंने पिछले पद में हमने पढ़ा कि उन्होंने कहा कि जब भी कोई कवि किसी की पीड़ा को अभिव्यक्त करता है तो उसे उसको अभिव्यक्त करने से पहले अपने भीतर अनुभव करना पड़ता है। तो कवि के हृदय में उर्मिला की पीड़ा भर गई है और उनका हृदय चीत्कार कर रहा है, हाहाकार कर रहा है। ऐसी स्थिति में वो करुणा को एक स्त्री के रूप में देखते हैं और कहते हैं कि हे करुणा, तू इतनी अधिक क्यों रो रही है? इतनी अधिक रोने का अर्थ क्या है? इतनी अधिक रोने का अर्थ है कि तू इतना ज्यादा मेरे हृदय में प्रबल रूप में क्यों उत्पन्न हो रही है। उत्तर में और अधिक तू रोई, और उत्तर जब मैंने तुझसे पूछा कि करुणा तू क्यों रो रही है, तो उत्तर में तू और अधिक रोने लगी, यानी तूने कोई जवाब नहीं दिया बल्कि और जोर जोर से रोने लगी। यानी इसका भावार्थ, इसकी व्यंजना क्या है? इसकी व्यंजना है कि करुणा से प्रश्न करने पर और अधिक करुणा का भाव कवि के हृदय में उत्पन्न हो गया। ये तो इस पंक्ति का है दोस्तों एक अर्थ। दूसरा अर्थ है करुणे क्यों रोती है, उत्तर में और अधिक तू रोई, उत्तर में श्लेष अलंकार। एक तो उत्तर है जवाब। ये एक मानवीय प्रक्रिया होती है, एक मानवीय स्वभाव होता है दोस्तों कि जब हम किसी रोते हुए बच्चे से ये पूछते हैं कि भाई क्यों रो रहे हो, तो पहले वो जवाब नहीं देता बल्कि और ज्यादा रोना शुरू कर देता है, क्योंकि जैसे ही वो उस कारण के विषय में सोचता है तो उसकी भावनाएं और अधिक उमड़कर सामने आती हैं। वही स्थिति यहाँ पर हुई है। तो एक तो यहाँ पर है जवाब, दूसरा इसका अर्थ है उत्तर रामचरित। उत्तर रामचरित एक कृति है संस्कृत की, एक काव्य है संस्कृत का, और उसके रचनाकार हैं भवभूति। तो उत्तर रामचरित के विषय में ये प्रसिद्ध है, संस्कृत में एक कथन है, उत्तर रामचरिते भवभूतिर विशिष्यते, यानी उत्तर रामचरित में भवभूति ने अपनी विशिष्ट प्रतिभा को अभिव्यक्त किया है, और वो विशिष्ट प्रतिभा है करुण रस को प्रभावशाली सशक्त मार्मिक रूप में अभिव्यक्त करना, जिसे पढ़कर पाठक स्वयं रो उठे, रो पड़े। और उत्तर रामचरित में राम जब सीता जी का त्याग कर देते हैं, उसके बाद वो सीता जी की विरह वेदना की जो पीड़ा अपने भीतर महसूस करते हैं, उसकी करुण अभिव्यक्ति यहाँ पर की गई है। तो क्योंकि करुण रस के क्षेत्र में उत्तर रामचरित नामक जो कृति है उसका विशेष स्थान है, क्योंकि वहां करुण रस का बहुत सुंदर अभिव्यंजन हुआ है, बहुत सुंदर परिपाक हुआ है। यही कारण है कि कवि कहते हैं कि तू तो मेरे हृदय में ही उर्मिला की पीड़ा को अनुभव कर इतना रो रही है, इतना उमड़ रही है, और ऐसा सुनने में आता है कि उत्तर रामचरित में तो तेरा रूप और अधिक प्रबल रूप में हमारे सामने आया है। तो यहाँ दो अर्थ हो गए। दूसरी बात, अब वो करुणा जवाब देती है। करुणा कहती है, मेरी विभूति है जो उसको भवभूति कहे क्यों कोई? कि ये जो ऐश्वर्य है, कौन सा ऐश्वर्य? करुणा को व्यक्त करने का जो ऐश्वर्य ऐश्वर्य है। करुणा को व्यक्त करने का जो ऐश्वर्य है, वो तो मेरी विभूति है, यानी मेरी संपत्ति है, मेरी धरोहर है, किसकी? करुणा की। तो उसे फिर भवभूति की संपत्ति कोई कैसे कह सकता है? क्यों? क्योंकि उत्तर रामचरित में करुण रस के परिपाक के कारण उसका श्रेय किसको दिया गया है? भवभूति को दिया गया है। तो कवि कल्पना कर रहे हैं कि करुणा उनको ये जवाब दे रही है कि जो मेरा ऐश्वर्य है उसे भवभूति का ऐश्वर्य कैसे माना जा सकता है। एक अर्थ तो इस पंक्ति का ये हुआ। दूसरा अर्थ ये हुआ कि कवि कहते हैं कि किसी भी भवभूति नाम के कवि की दृष्टि आखिर उर्मिला की पीड़ा पर क्यों नहीं गई? उर्मिला की पीड़ा को उन्होंने अपने भीतर महसूस क्यों नहीं किया? क्यों? क्योंकि ये ऐश्वर्य उर्मिला की पीड़ा को अभिव्यक्त करने का जो ऐश्वर्य था वो मुझे मिलने वाला था। उर्मिला की पीड़ा को अभिव्यक्त करने का ऐश्वर्य किसको मिलने वाला था? कवि मैथिलीशरण गुप्त को मिलने वाला था। तो विभूति के भी दो अर्थ हैं, भवभूति के भी दो अर्थ हैं। एक तो है राख यानी उपेक्षा और एक भवभूति कवि। तो यहाँ भी दो अर्थ हैं और यहाँ पर ये है, और उत्तर के भी दो अर्थ हैं। इस प्रकार यहाँ इन पंक्तियों में श्लेष अलंकार हो गया और मानवीकरण अलंकार हो गया। आगे चलते हैं। अवध को अपनाकर त्याग से वन तपोवन सा प्रभु ने किया, भरत ने उनके अनुराग से भवन में वन का व्रत लिया। अब पूरी पृष्ठभूमि उर्मिला की विरह वेदना की यहाँ कवि के द्वारा तैयार की जा रही है। कवि कहते हैं कि अवध को अयोध्या के प्रति यानी साकेत नगरी के प्रति श्री राम के मन में बहुत अधिक आत्मीयता थी, बहुत अधिक प्रेम था। क्यों? क्योंकि उन्होंने वाल्मीकि ने उनके मुख से संस्कृत में वाल्मीकि रामायण में कहलवाया है, जननी जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, यानी जो जन्मभूमि है वो स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ है। तो इतना अधिक आत्मीय भाव अयोध्या यानी साकेत नगरी के प्रति श्री राम के हृदय में था। लेकिन जब कर्तव्य की बात आई, जब चौदह वर्ष के वनवास की बात आई, जब पिता की आज्ञा के पालन की बात आई, जब माता की आ, माता के आदेश के पालन की बात आई, तो उन्होंने उसी आत्मीय भूमि को, उसी जन्मभूमि जन्मभूमि को त्याग भाव से अपना दिया। त्याग भाव अपनाया भी, यानी अपने अयोध्या के प्रति अपना जो लगाव था उसको अपने हृदय में समो सजो कर रखा और कर्तव्य पालन के पथ पर उसे त्याग कर आगे बढ़ गई।
और फिर उन्होंने क्या किया? वन तपोवन सा प्रभु ने किया। और क्योंकि इसके मूल में, उनके वनवास के मूल में क्या उद्देश्य था? लोक मंगल, लोक कल्याण, यानी पृथ्वी जो राक्षसों के अत्याचारों से पीड़ित थी, उसे राक्षसों के अत्याचारों से मुक्त कराना उद्देश्य था। इसलिए उन्होंने उस वन को, जिस वन जिस वन में उन्हें भेजा गया था, उस वन को भी तपोवन के समान कर लिया। अपनी सद्भावनाओं, अपने परिश्रम के द्वारा उन्होंने उस वन को भी तपोभूमि में परिवर्तित कर दिया। और भरत क्योंकि उनके प्रति अत्यधिक आस्था, श्रद्धा भाव रखते थे, अत्यधिक स्नेह रखते थे, तो उन्होंने वन में यानी महल में रहकर भी वन में रहने जैसा व्रत ले लिया, यानी भाइयों के प्रेम की ओर संकेत किया गया है। और उर्मिला के विरह की पृष्ठभूमि यहाँ इन पंक्तियों में अभिव्यक्त की गई है। तपोवन सा में उपमा अलंकार है दोस्तों। अवध को अपनाकर अनुप्रास अलंकार है। आगे चलते हैं। उत्साह को बनाए रखिए, अगले सत्र तक इंतजार में रहिए। नमस्कार।